हेलो गाइस, अभी जो मोटर आप देख रहे हैं ये सिंगल फेस एसी मोटर है गाइस। इसे आसानी से आप सिंगल फेस पे मूव कर सकते हैं। क्लॉकवाइज या फिर एंटी क्लॉकवाइज के मेथड्स क्या होते हैं, अभी जो capacitor आप देख रहे हैं, अगर आप इस capacitor को यूज़ करते हैं और डायरेक्टली 220 वोल्ट इसके ऊपर अप्लाई करते हैं तो ये क्लॉकवाइज या फिर एंटी क्लॉकवाइज यानी कि फॉरवर्ड और रिवर्स मूव करता है। इसके अंदर थ्री टर्मिनल्स आप देख रहे हैं, एक ब्लू होता है, एक वाइट होता है और एक डार्क ब्लू होता है। ये जो ब्लू वायर आप देख रहे हैं ये एक्चुअली इसका होता है कॉमन, यानी कि यहाँ पर 220 वोल्ट का फेस आप डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं और इन दो पॉइंट्स पे आपको capacitor कनेक्ट करना है। Then एक पॉइंट्स को आप क्लॉकवाइज या फिर एंटी क्लॉकवाइज के लिए यूज कर सकते हैं। बेसिकली अभी ग्रीन वायर को हम यहाँ पर लगाते हैं एक capacitor के पॉइंट्स पे, यानी कि एक capacitor के एंड पे, और दूसरा जो वायर है ये आपको लगाना है दूसरे capacitor के एंड पॉइंट पे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं एक ग्रीन तो एक वाइट हमने capacitor के अंदर कनेक्ट कर दिया है। तो गाइस अगर ये मेथड आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये नॉर्मल कनेक्शन है। बेसिकली अभी 220 वोल्ट के लिए एक ब्लू वायर का एक पार्ट लेते हैं। यहाँ पर हम ब्लू में यानी कि जो कॉमन वायर है यहाँ पर डायरेक्टली कनेक्ट कर लेते हैं। ये एसी वोल्टेज में आपको कनेक्ट करना है और जो दूसरा वायर है ये आपको टच करना है एक बार क्लॉकवाइज के साथ, एक बार एंटी क्लॉकवाइज के साथ। तो आइए 220 वोल्ट यहाँ पर अप्लाई करते हैं। तो आपको ध्यान से देखना है, एक्चुअली अभी एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश करते हैं। तो अभी न्यूट्रल में एक लगा दिया है और जो दूसरा वायर है ये हमने फेस में यहाँ पर लगा दिया है। तो यहाँ पर न्यूट्रल और फेस। तो अभी आपको देखना है, अगर मैं यहाँ पर टच करता हूँ तो क्लॉकवाइज यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ से क्लॉकवाइज और यहाँ से एंटी क्लॉकवाइज, यानी कि यहाँ पर आप इसका मेथड समझ गए होंगे। यानी कि जब वाइट पे टच कर रहे हैं एक न्यूट्रल तो ये एंटी क्लॉकवाइज यानी कि रिवर्स घूमता है और यहाँ पर फॉरवर्ड घूमता है। तो यही मेथड आपको एक स्विच के माध्यम से अपनाना है। तो ये जो वायर आप देख रहे हैं ये आपको बीच के वायर में कनेक्ट करना है। ये जो थ्री पॉइंट्स का होता है ये कॉमन होता है इसका। तो इन दोनों वायर्स को अभी हटा लेते हैं ताकि आपको शोक ना लगे। तो बाकी जो दो पॉइंट आप देख रहे हैं ये स्विच का एक एन ओ है और एक एन सी है। एन ओ एन सी जो capacitor के दो पॉइंट है यानी कि मोटर के वाइट और ग्रीन वायर आपको इसी मेथड से कनेक्ट करने हैं। तो आप किसी भी साइड लगा सकते हैं, वो क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज की साइड से आप मूव करना चाहते हैं उस साइड ही मूव करेगा। तो दूसरा जो एंड है यानी कि ग्रीन वाला है ये दूसरे आपको एनसी पे कनेक्ट कर देना है। स्विच के आप किसी भी साइड कर सकते हैं, वो क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज किस तरफ आप रखना चाहते हैं उस साइड भी आप ऑन ऑफ इसे यानी कि क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज का जो मेथड है वो अपना सकते हैं। तो अभी हमारे कनेक्शन प्रॉपर हो चुके हैं। जो दो वायर हमारी है एसी वाली ये कनेक्ट करते हैं। Then इसे स्विच के माध्यम से मूव करने की कोशिश करते हैं कि क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज किस मेथड से यह काम करता है। तो अभी ये मूव कर रहा है, आपको ध्यान से देखना है।
तो मूव कर रहे हैं। तो एक स्विच के माध्यम से ही ये आप देख रहे हैं इसका जो डायरेक्शन है वो चेंज कर पा रहे हैं। तो गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए।